Welcome to the channel RB fantasy seven. तो इस वीडियो में हम बात करने वाले अमेरिकन basketball लीग का जो मैच खेला जाने वाला है सैन एंटोनियो वर्सेस मिलवाकी के बीच में। दोनों टीम में कंपैरिजन करें तो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस है पॉइंट टेबल पर। पॉइंट टेबल पर फर्स्ट पोजीशन पर है मिलवाकी और पॉइंट टेबल पर नाइन्थ पोजीशन पर है यहाँ पर सैन एंटोनियो। रिसेंटली कुछ मैचेस की बात करूँ तो चार मैचेस से एक भी मैच विन कर पाई नहीं यहाँ पर सैन एंटोनियो और रिसेंटली नौ मैचेस से बस एक ही मैच यहाँ पर हारी मिलवाकी। तो यहाँ से थोड़ा सा कंपैरिजन में आपको देखने को मिलेगा काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग टीम है मिलवाकी, लेकिन आज का जो मैच है दोनों टीम के लिए इक्वली स्ट्रॉन्ग है क्योंकि मिलवाकी की तरफ से जो इनके बड़े दो स्टार प्लेयर है वो फिलहाल अनअवेलेबल है, जो कि लीड स्कोरर है अभी तक अपने टीम के लिए। इंजरी के चलते वो दोनों यहाँ पर खेल नहीं रहे, तो दोनों टीम के लिए इक्वली स्ट्रॉन्ग आज का मैच यहाँ पर ही रहेगा और both team are equally favourable. बाकी बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से probable starter plus injury updates, लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल पे नए हो सब्सक्राइब कर देना, फाइनल टीम और फाइनल अपडेट के लिए Telegram चैनल ज्वाइन कर लेना, जिसके लिंक आपको मिल जाएंगे कमेंट बॉक्स में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। दोनों लिंक अगर वर्क नहीं करते तो Telegram पर सर्च करना at the rate R B fantasy seven, सारे अपडेट्स आपको मिल जाएंगे। यहाँ पर बात करेंगे दोनों टीम की तरफ से प्रोबेबल स्टार्टिंग लाइनअप। सबसे पहले मिलवाकी की तरफ से, तो मिलवाकी की तरफ से जो इनके बड़े दो प्लेयर है हॉलीडे खेल नहीं रहे ड्यूटी यहाँ पर एंकल इंजरी और योनिस भी आज के मैच के लिए अनअवेलेबल है। तो ये दो, दो बड़े स्टार प्लेयर है जो कि अपनी टीम के लिए लीड स्कोरर है अभी तक के, ये दोनों खेल नहीं रहे। तो आज का जो मैच रहेगा, आज के मैचेस में यानी लास्ट मैचेस में भी ये दोनों यहाँ पर खेले नहीं थे, तो उनकी जगह पर जो स्टार्टिंग लाइनअप में आए थे वो प्लेयर थे यहाँ पर बीचोमा बीचो चाम्प और उसी के साथ साथ यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप में लाया गया था बॉबी पोर्टिस को, जो कि यहाँ पर इनके regular as a bench player है, और लुपिस जो कि आपको देखने को मिलेंगे एज ए यहाँ पर स्टार्टर। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप रहेंगी, same starting lineup last matches में भी थी। लास्ट मैचेस के जो टॉप स्कोरर रहे थे वो है कार्टर, लेकिन जो इंपॉर्टेंट पिक है आज के मैचेस के लिए भी और हर एक मैचेस में, क्योंकि यहाँ पर योनिस और हॉलीडे अनअवेलेबल है, तो मुझे लगता है एक्सेसिव यूज़ यहाँ पर होने वाला है लुपिस और पोर्टिस का। और थोड़ा सा अगर मैं यहाँ पर सरप्राइज़ नहीं होऊंगा अगर यहाँ पर ये दोनों ही यहाँ पर टॉप स्कोरर है आज के मैचेस के लिए, क्योंकि दोनों प्लेयर काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है स्पेशली आज के मैचेस के लिए। इवन लास्ट मैच में कार्टर का काफ़ी अच्छा रहा तो थोड़ा सा कॉन्फिडेंस इनका ज़रूर बूस्ट होगा और आज के मैचेस में इनका यूज़ भी काफ़ी ज़्यादा किया जाएगा ऑफेंस में स्पेशली। तो ये तीनों प्लेयर स्पेशली इंपॉर्टेंट है स्मॉल लीग के लिए। अलीन थोड़े से डिफरेंशियल पिक मिल जाएंगे और क्रेडिट और में अगर आप किसी को अगर ट्राई करना चाहते हो तो बियोचाम काफ़ी ज़्यादा अच्छी पिक आपके लिए अवेलेबल है, क्योंकि लास्ट मैचेस में इनके लिए इनके लिए भी काफ़ी अच्छा मैच यहाँ पर ये लास्ट मैच रहा था। लेकिन बेंच स्ट्रेंथ इनके पास अवेलेबल है। बियोचाम का अगर स्टार्ट अच्छा नहीं हुआ तो बेंच स्ट्रेंथ से हिल हिल और ऑब्वियसली मैथ्यूज ये ऐसे प्लेयर है जिनको यहाँ पर यूज़ किया जा सकता है। नोवेरा भी काफ़ी अच्छी पिक इनके पास अवेलेबल है, इनका भी यूज़ किया जा सकता है। तो यहाँ पर बियोचाम पर थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर रिस्क लेना अवॉइड करते हो तो इनको ड्रॉप कर कर चले जा सकते हो, क्योंकि बेंच स्ट्रेंथ इनके पास काफ़ी अच्छी है। इवन इनका लास्ट मैच शूटिंग से अच्छा रहा था, यही रीज़न है कि इनको काफ़ी ज़्यादा बैक किया गया था। लेकिन अदर इनके पास काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर अवेलेबल है जिनको यूज़ किया जा सकता है। लास्ट मैच लुपिस का परफॉर्मेंस देख सकते हो और आज के मैचेस में मुझे लगता है बेस्ट चॉइस रहेंगे कैप्टनसी के लिए, क्योंकि यहाँ पर ये प्लेयर जो थे यहाँ पर ब्लॉक से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट देता है और अभी तक के जो यहाँ पर एनबीए सीजन चल रहा है ब्लॉक में यहाँ पर टॉप टू में है और हर मैचेस में यहाँ पर तीन से चार ब्लॉक पर गेम यहाँ पर इनका एवरेज है, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्लेयर। वैसे भी यहाँ पर योनिस और हॉलीडे खेल नहीं रहे थे यहाँ पर थ्री पॉइंटर शूटिंग में और डबल डबल शूट में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर ये इन्वॉल्व रहेंगे, जो कि लास्ट मैच में रहे भी थे। कार्टर के लिए काफ़ी अच्छा रहा, रहा था लास्ट मैच, आज के मैचेस में लिए भी इनके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाएगा। स्पेशली बात करूंगा बॉबी पोर्टिस का, अगर आप ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो इनको ज़रूर कैप्टन से और वाइस कैप्टन से चॉइस देना, क्योंकि यहाँ पर ये प्लेयर भी हर सीजन से अपनी टीम के लिए काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देकर आ रहा है, स्पेशली थ्री पॉइंटर शूटर भी। तो यहाँ से आपको अगर इनके कनेक्ट हो गए तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट यहाँ पर ये देकर चले जाएंगे और थोड़े से रिबाउंड से भी पॉइंट देंगे। इंपॉर्टेंट पिक की अगर बात करूँ तो ये जो स्टार्टिंग लाइनअप है, स्टार्टिंग लाइनअप में जो इंपॉर्टेंट पिक फिलहाल मुझे लग रहे हैं इस टीम की तरफ से वो रहेंगे कार्टर, उसी के साथ साथ लुपिस, ये दोनों इंपॉर्टेंट पिक और लास्ट मैच के टॉप स्कोरर है और मुझे लगता है बॉबी पोर्टिस काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। अलिन को ट्राई कर सकते हो, क्रेडिट अवेलेबल है। बीओ चाम को ज़्यादा प्रेफरेंस दूंगा नहीं, अगर आपके पास क्रेडिट से और के साथ जाना चाहते हो तो बीओ चाम्स आपके पास काफ़ी अच्छे पिक है, लेकिन अगर आप यहाँ पर क्रेडिट अवेयर कर कर चले जाना चाहते हो, अगर आपके पास क्रेडिट अवेलेबल है तो अदर आपको अच्छी खासी पिक मिल जाएंगे, इनसे जो बेटर परफॉर्मेंस दे सकते हैं, थोड़ा सा रिस्क ले सकते हो। इस टीम की तरफ से बेंच स्ट्रेंथ की अगर बात करूँ तो सभी जो प्लेयर स्टार्ट स्टार्ट करें, जैसे कि यहाँ पर बॉबी पोर्टिस जैसे प्लेयर जो कि खेल रहे थे एज यहाँ पर बेंच प्लेयर, तो यहाँ पर वेस्ली मैथ्यूज उसी के साथ साथ यहाँ पर हिल, इन दोनों का यूज़ काफ़ी ज़्यादा किया जा सकता है, जो कि लास्ट मैच में किया भी गया था। बैकअप गार्ड पोजीशन खेलेंगे, बैकअप फॉरवर्ड पोजीशन खेलेंगे नोवेरा। लोवेरा की तरफ से भी लास्ट मैच में एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस आया, शूटिंग से इवन इनके इन्होंने काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगल किया था, फिर भी यहाँ पर रिबाउंड और पॉइंट के चलते काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया है। और उसी के साथ साथ हिल, वेस्ली मैथ्यूज, इन दोनों को काफ़ी ज़्यादा टाइम दिया गया था, स्पेशली यहाँ पर हिल 35 मिनट के लिए थे, तो इन दोनों इन दोनों तीनों प्लेयरों को भी आज के मैचेस में काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जा सकता है। थोड़े से डिफरेंशियल पिक रहेंगे, ज़्यादा कोई यहाँ पर इन पर ध्यान देने वाला नहीं, क्योंकि लास्ट मैचेस में इतना अच्छा परफॉर्मेंस आया नहीं, इवन इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी काफ़ी कम है, लेकिन हिल को लास्ट मैच का टाइम देख देखते हुए आप यूज़ कर सकते हो। ऑलरेडी यहाँ पर काउंटडाउन अनअवेलेबल है, बैकअप यहाँ पर इनके पास जो गार्ड पोजीशन है वो ज़्यादा प्लेयर अवेलेबल नहीं है, आयरन हॉलीडे भी अनअवेलेबल है, तो यहाँ पर हिल का आज के मैचेस में भी एक अच्छा खासा यूज़ किया जा सकता है, काफ़ी अच्छे पिक रहेंगे और डिफरेंशियल पिक रहेंगे, ज़रूर आप इनको ट्राई करना, थोड़ा सा रिस्क लेना पसंद करते हो। बात करेंगे सैन एंटोनियो, इनकी तरफ से कोई इंजरी अपडेट्स नहीं, रेगुलर स्टार्टिंग लाइनअप आपको देखने को मिलेंगे। जॉन स्टार्ट करेंगे पॉइंट गार्ड पोजीशन से, शूटिंग गार्ड पोजीशन से स्टार्ट करेंगे वेसल, केल्डन जॉनसन स्टार्ट करेंगे स्मॉल फॉरवर्ड, पावर फॉरवर्ड यानी सेंटर पोजीशन से आपको खेलते देखेंगे पोल्ट और पावर फॉरवर्ड पोजीशन से खेलते हुए देखेंगे सोजन। ये इस टीम की स्टार्टिंग लाइनअप है। इस टीम की तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर की बात करूँ, पोल्ट, केल्डन जॉनसन, विसल और जॉन्स, ये तीनों ये चारों इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे और चारों को आप एक टीम में पिक कर सकते हो। सोचन एक थोड़े से डिफरेंशियल पिक रहेंगे, रिसेंटली दोनों मैचेस में टाइम भी मिला है और इनकी तरफ से परफॉर्मेंस भी आया है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पर इस टीम की जो वीकनेस है वो इनके यहाँ पर डिफेंस है, काफ़ी ज़्यादा पॉइंट यहाँ पर अलाउ करती है अपोनेंट टीम को। मोस्टली हर मैचेस में हंड्रेड प्लस पॉइंट हर एक टीम इनके अगेंस्ट यहाँ पर बनाकर चले जा रही है रिसेंटली करो ये कई मैचेस में। आ, इसका बहुत बड़ा रीज़न है कि इनके यहाँ पर एक्सेस ऑफ मतलब लूजेस ऑफ यहाँ पर डिफेंस काफ़ी ज़्यादा वीकर साइड है इनका। डिफेंस पोल्ट एक अच्छा खासा परफॉर्मेंस तो आता है लेकिन डिफेंस इतना बेटर कर नहीं पाते, जॉन्स जो कि यहाँ पर बॉल हैंडलिंग का काम संभालेंगे तो थोड़े से असिस्ट से भी आपको पॉइंट देते हुए देखेंगे। इस टीम की तरफ से जो स्टार प्लेयर है वो है यहाँ पर केल्डन जॉनसन, लेकिन लास्ट मैच इतना बेटर रहा नहीं था। वेसल इनके यहाँ पर एज अ बेंच प्लेयर थे, लेकिन स्टार्टिंग लाइनअप में आकर काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस लास्ट मैच में इन्होंने दिया है। सोचिंग के लिए रिसेंटली दोनों मैच ठीक ठाक रहे और स्पेशली लास्ट मैच में इनको टाइम भी मिला है। तो थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर डिफरेंशियल जाना चाहते हो तो इनके साथ जा सकते हो। वैसे क्रेडिट भी आज के मैच के लिए अवेलेबल रहेंगे, तो इनसे बेटर जो पिक मिलते हैं उनको भी आप चाहो तो पिक कर सकते हो, ज़्यादा इन पर ट्रस्ट नहीं कर सकते हो क्योंकि यहाँ पर एक थोड़े से डिफेंसिव प्लेयर है। ऑफेंस में पोल्ट, उसी के साथ साथ जॉनसन, वेसल और टाइस जॉनसन, ये ऑलरेडी इनके पास इंपॉर्टेंट प्लेयर अवेलेबल है जो कि अपनी टीम के स्टार प्लेयर है, तो इनका यूज़ ज़्यादा होगा, ना ही कि यहाँ पर सोचूंगा। लास्ट मैच में इनके तरफ से अच्छा आया था, लेकिन हर मैचेस में आप इनके तरफ से प्रेडिक्ट नहीं कर सकते हो कि हर मैचेस में आपको ये पॉइंट देकर चले जाएंगे। ये हुई इस टीम के यहाँ पर स्टार्टिंग लाइनअप। कोलिन अनअवेलेबल है तो मुझे लगता है पोल्ट आज के मैचेस के लिए भी एक ठीक ठाक टाइम खेल कर चले जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर कोलिन एक इंपॉर्टेंट इनके बेंच प्लेयर है, उनके अवेलेबल होने की वजह से पोल्ट को रेगुलरली अच्छा खासा टाइम मिल रहा है और आज के मैचेस में भी अच्छा खासा टाइम मिलेगा क्योंकि बैकअप सेंटर इनके पास इतना बेटर अवेलेबल नहीं है। बाकी बेसली को टाइम मिल सकता है जो कि लास्ट मैच में मिला भी था, एक ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से आया भी था। और जो इनका बैकअप गार्ड है वो थोड़ा सा मुझे बेटर लग रहा है। रिचर्डसन इनके सबसे बेस्ट बेंच प्लेयर है, लॉन्गफोर्ड को टाइम मिला था, परफॉर्मेंस इनकी तरफ से भी आया था। फॉरवर्ड पोजीशन से खेलेंगे मैकडरमॉट और मैकडरमॉट ने भी परफॉर्मेंस दिया था। तो बेंच प्लेयर मुझे यहाँ पर फिलहाल ठीक ठाक लग रही है। अगर रिचर्डसन की तरफ से परफॉर्मेंस आता है तो काफ़ी ज़्यादा पॉइंट ये भी आपको देकर चले जाएंगे। और स्पेशली यहाँ पर एक ऑफेंसिव प्लेयर है जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा शॉट्स हर एक मैचेस में लेते हुए देखेंगे। मैकडरमॉट भी एक थ्री पॉइंटर शूटर है, ज़रूर आप इनको ट्राई कर सकते हो। अगेन डियोप को लास्ट मैच में टाइम नहीं मिला था और जो लास्ट मैच में टाइम मिला था बेसली को, चाहो तो आप यहाँ पर बेसी को भी अपने टीम में ट्राई कर सकते हो। फिलहाल जो मुझे दो बेस्ट बेंच प्लेयर लग रहे हैं वो यहाँ पर रिचर्डसन और मैकडरमॉट सबसे बेटर मुझे अगर कोई कोई प्लेयर अगर है इस टीम की तरफ से जो कि बेंच से अच्छे खासे पॉइंट दे सकता है तो वो है यहाँ पर रिचर्डसन। तो रिचर्डसन को ज़रूर ट्राई करना। वैसे भी यहाँ पर इनका सिलेक्शन परसेंटेज भी एक अच्छा खासा सिलेक्शन परसेंटेज है। अगर बात करूँगा ओवरऑल यहाँ पर डेमो DREAM11 TEAM, तो सबसे पहले मिलवाकी की तरफ से हम बात करते हैं जो इंपॉर्टेंट पिक है आज के मैच के लिए लुपिस, बॉबी पोर्टिस और लास्ट मैच में टॉप स्कोरर रहे थे कार्टर, ये इंपॉर्टेंट पिक है। और तीनों जो इंपॉर्टेंट पिक है उनको यहाँ पर मैंने अपने एक टीम में पिक किया है। अगर हम यहाँ से बात करेंगे सैन एंटोनियो की तरफ से तो सेंटर पोजीशन से खेलेंगे पोल्ट, जो कि यहाँ पर पॉइंट प्लस रिबाउंड दोनों सेक्शन से परफॉर्मेंस देकर आएंगे। मुझे लगता है इंपॉर्टेंट पिक आज के मैच के लिए भी रहेंगे। एक ऑफेंसिव प्लेयर है और अपने टीम के लिए मुझे लगता है सबसे बेस्ट पिक है केल्डन जॉनसन, तो यही रीज़न है कि उनको यहाँ पर मैं पिक कर रहा हूँ। लास्ट मैच में इवन यहाँ पर बेसल ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया था, जॉनसन के से भी बेटर मुझे लगता है जॉनसन भी काफ़ी अच्छी पिक है और रेगुलरली अपनी टीम के लिए परफॉर्मेंस देकर आ रहे। टाइस जॉन्स एक ऐसे प्लेयर है जो कि बॉल हैंडलिंग का काम संभालेंगे। हर एक मैचेस में अगर शूटिंग से फ्लॉप हो गए तो असिस्ट से आपको पॉइंट देंगे, तो सेफ साइड के लिए काफ़ी अच्छी पिक आपको यहाँ से मिल जाएंगी। अभी यहाँ तक तो मोस्टली आपके सभी जो अपोनेंट है यहाँ पर इनकी डिफ़ॉल्ट पिक देखने को मिलेंगी। थोड़ा सा अगर आपके लिए जो प्रॉब्लम देने वाला है वो है यहाँ पर एट्थ प्लेयर। एट्थ प्लेयर के लिए आपके पास ऑप्शंस क्या क्या अवेलेबल है उससे पहले सबसे पहले हम यहाँ पर एनालिसिस कर लेते हैं। सोचों को आप ट्राई कर सकते हो। लास्ट मैंने थर्टी मिनट खेल कर आ रहे, ठीक ठाक परफॉर्मेंस इनकी तरफ से रिसेंटली दोनों मैचेस में आ रहा है। एज यहाँ पर स्टार्टर अपनी टीम के लिए सबसे बेस्ट बेंच प्लेयर। और मिलवाकी की तरफ से जो बियो चाम्प है लास्ट मैच में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस देकर आ रहे हैं, चाहो तो आप इनको ट्राई कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर फिलहाल दिक्कत ये है कि यहाँ पर बियो चाम्प ज़्यादा इनको मैंने यहाँ पर देखा नहीं है और ज़्यादा इनका यूज़ भी नहीं किया गया है, तो थोड़ा सा यहाँ पर उन पर मुझे ज़्यादा भरोसा नहीं है। मैं भी यहाँ पर मैं हिल के साथ आज के मैच में चला जाऊँगा। थोड़ा सा रिस्की साइड यहाँ पर पिक ले रहा हूँ मैं हिल को, अगर आप चाहो तो सेफ साइड के लिए बियो चाम्प या फिर सोचन दोनों में से किसी एक को पिक करवा लेना। और क्रेडिट अवेलेबल होंगे जैसे कि यहाँ पर VISION11 एप्लीकेशन पर, तो वहाँ पर जो डिफ़ॉल्ट पिक रहेंगे वो रहेंगे यहाँ पर रिचर्डसन, जो कि यहाँ पर खेलेंगे सैन एंटोनियो की तरफ से। तो रिचर्डसन मेरे टीम के लिए एक डिफ़ॉल्ट पिक रहेंगे। फिलहाल यहाँ पर मैं थोड़ा सा रिस्क लेकर यहाँ पर अपने टीम में हिल को ट्राई कर रहा हूँ। आपके पास बहुत सारे अच्छे ऑप्शन अवेलेबल है, ज़्यादा यहाँ पर बैकअप गार्ड पोजीशन अवेलेबल नहीं है, हॉलीडे अनअवेलेबल है, उसी के साथ साथ यहाँ पर अनअवेलेबल है, यहाँ पर अनअवेलेबल है यहाँ पर कॉन्गटन। तो मुझे लगता है हिल को अच्छा खासा टाइम मिलेगा। लास्ट मैच में स्टील के चलते एक बेटर परफॉर्मेंस इनकी तरफ से वैसे भी आए और आज के मैचेस में भी थर्टी प्लस मिनट में खेलने की इनकी वो एबिलिटी मुझे यहाँ पर लग रही। यही रीज़न है कि इनको यहाँ पर मैंने पिक किया है। ये मेरी demo dream team, final team और फाइनल अपडेट फाइनल कंफर्म लाइनअप आने के बाद Telegram चैनल पर मिल जाएंगे, लेकिन मोस्टली प्रोबेबली यही फाइनल टीम रहने वाले। एक चेंजेस मैंने आपको बताया, एक चेंजेस आप कर लेना। मैं रिस्क के साथ खेल रहा हूँ क्योंकि यहाँ पर मोस्टली सभी अपोनेंट की कॉमन टीम रहने वाले, थोड़ा सा डिफरेंशियल जाना चाहता हूँ और मैंने थोड़ा सा डिफरेंशियल ट्राई भी किया। हिल मेरे होने वाले आज के मैच के लिए थोड़ी सी डिफरेंशियल पिक, सेफ पिक अगर आपको किसी को पिक करना है तो बियो चाम्प आपके पास अवेलेबल है, आपके पास अवेलेबल है सोचन, जो कि दोनों यहाँ पर एज यहाँ पर स्टार्टर खेलेंगे। इस टीम के साथ कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी चॉइस की अगर बात करूँ तो नो डाउट लुपी से कोई और बेटर आपको कैप्टनसी चॉइस देखने को मिलेगा नहीं। इनका इवन सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी कम है 3.57, लेकिन जैसे जैसे यहाँ पर मैच यहाँ पर डेडलाइन आती जाएंगी वैसे वैसे इनका सिलेक्शन परसेंटेज बढ़ेगा, क्योंकि ये प्लेयर तो वैसे भी आपको रिबाउंड से पॉइंट ही दे रहा है और स्पेशली यहाँ पर ब्लॉक से काफ़ी ज़्यादा पॉइंट ये प्लेयर आपको दे देगा, तो डिफॉल्ट पिक रहने वाले। और वाइस कैप्टनसी चॉइस के लिए थोड़ा सा यहाँ पर मैं कन्फ्यूजन हूँ, दो मुझे बेटर पिक लग रहे जो कि यहाँ पर जॉन्स और उसी के साथ साथ वेसल, और थोड़ा सा डिफरेंशियल अगर आप जाना चाहते हो तो वो भी पोर्टिस काफ़ी अच्छे पिक आपको यहाँ से मिल जाएंगे, तो ज़रूर आप वो भी पोर्टिस को ग्रैंड लीग में ट्राई करना एज यहाँ पर पीपी। फिलहाल यहाँ पर कन्फ्यूजन है, कन्फ्यूजन के साथ मुझे यहाँ पर फिर से जॉन्स को मैं बैक करो, वेसल के साथ भी आप जा सकते हो एज यहाँ पर पीपी। और लास्ट मैचेस का परफॉर्मेंस देख देखकर आप कार्टर को भी ट्राई कर सकते हो। Even Carter as a starter regularly हर मैचेस में खेल कर आ रहे हैं, तो एक्सपीरियंस इनके पास भी है एज यहाँ पर स्टार्टर खेलने का। फिलहाल ये मेरी एक demo dream team, final team और फाइनल अपडेट मिल जाएंगे Telegram चैनल पर। होप गाइज वीडियो पसंद आया होगा, उसी के साथ साथ आपने लाइक और सब्सक्राइब भी किया होगा। तो मिलते हैं फाइनल टीम के साथ हमारे Telegram चैनल पर।